यूपीपीएससी के माध्यम से पीसीएस 2023 का नोटिफिकेशन बहुत जल्द जारी किया जाएगा। अगर आप नोटिफिकेशन के इंतजार में हैं, भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, आप सोच रहे हैं कि नोटिफिकेशन में इतना विलंब क्यों हो रहा है, नोटिफिकेशन कब आएगा, तो पूरी जानकारी इस वीडियो में दूंगा। नोटिफिकेशन बहुत जल्द आएगा, लेकिन थोड़ा विलंब होने का कारण क्या है, इस विषय में आपको जानकारी होना आवश्यक है। वीडियो को पूरा वॉच करिए, पूरी जानकारी मिल जाएगी। एक और महत्वपूर्ण खबर मैं आपको बताऊंगा, यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से आने वाली एक बड़ी भर्ती के बारे में। ग्राम विकास अधिकारी की भर्ती होगी। अब सोचेंगे आप लोग कि ग्राम विकास अधिकारी की परीक्षा नहीं हुई, ग्राम विकास अधिकारी की भर्ती कैसे आ जाएगी। मैं आपको बताना चाहता हूँ, इस परीक्षा के बारे में आप चर्चा करते हैं, री एग्जाम के बारे में पूछते रहते हैं, वह ग्राम पंचायत अधिकारी की भर्ती है। अब कहेंगे उसमें ग्राम विकास अधिकारी का पद था, तो देखिए भैया, ग्राम विकास अधिकारी दो होते हैं, एक पंचायत विभाग, एक ग्राम विकास विभाग के होते हैं, एक समाज कल्याण विभाग के होते हैं। अब यह समझना आपको होगा वह किस विभाग का पद था जो ग्राम पंचायत अधिकारी वैकेंसी 2018 में आई थी, यानी कि जो विज्ञापन जारी हुआ था उसमें जो ग्राम विकास अधिकारी का पद था वह किस विभाग के अंतर्गत था, तो समाज कल्याण विभाग के अंतर्गत था। पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दूंगा, वीडियो को पूरा वॉच करिए। यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से पीटी का रिजल्ट तैयार कर लिया गया है। पीटी का रिजल्ट क्यों नहीं आ रहा है और आखिरकार कितना विलंब होगा, पूरी जानकारी इस वीडियो में दूंगा। यूपीपीएससी के माध्यम से ए की वैकेंसी भी आनी है, ए की वैकेंसी 2023 में आएगी या नहीं, पूरी जानकारी के लिए वीडियो को पूरा वॉच करिएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn News Today. आज हम बात करेंगे अभी की लेटेस्ट अपडेट के बारे में। उससे पहले आप सभी के लिए एक महत्वपूर्ण सूचना। अगर आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं, लंबे समय से तैयारी कर रहे हैं और आपका सपना sarkari naukari है, आप अपने सपने को साकार करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि कम पैसे में आपकी बेहतर तैयारी हो जाए, तो आपका कम पैसे में सबसे बेहतर तैयारी होगा। मैं आपको बताना चाहता हूं, अगर आप RCN कूपन कोड का यूज करते हैं तो दो सौ उनहत्तर रुपये में आप 18 महीने तैयारी कर पाएंगे। टेक्स्ट बुक के द्वारा जो टेस्ट सीरीज बनाया गया है बहुत ही यूनिक है। एक ऑफर चलाया गया है टेक्स्ट बुक के द्वारा, आखिरी सलाम ऑफर, जो कि 21 जनवरी से स्टार्ट हुआ है, 23 जनवरी तक रहेगा। अगर आप 23 जनवरी तक इसे परचेज कर लेते हैं तो आपको दो सौ उनहत्तर रुपये में मिल जाएगा। दो सौ उनहत्तर रुपये में तभी मिलेगा जब आप RCN कूपन कोड का यूज करेंगे। अब आपको क्या मिलेगा, देखिए दोस्तों, एक भर्ती परीक्षा, दो भर्ती परीक्षा, दस भर्ती परीक्षा, पचास भर्ती परीक्षा, सौ भर्ती परीक्षा, पाँच सौ भर्ती परीक्षा की बात हो तो छोटी बात है, लेकिन आपको आखिरी सलाम ऑफर के द्वारा पाँच सौ सत्तर नहीं छः सौ सत्तर प्लस भर्ती परीक्षा की तैयारी करने का मौका दिया जा रहा है। साथ साथ मैं आपको बताना चाहता हूँ, तैयारी पूरे 18 महीने आप कर पाएंगे। साठ हज़ार प्लस मॉक टेस्ट आपको देखने को मिलेगा, सत्रह हज़ार प्लस प्रीवियस ईयर का पेपर देखने को मिलेगा। साथ साथ आपको यह भी बताना चाहता हूँ, 21 लाख से ज़्यादा स्टूडेंट इसे परचेज कर चुके हैं।
ढाई लाख से ज़्यादा की sarkari naukari लग चुकी है और जिनके नंबर इंक्रीज नहीं हो रहे थे उनके नंबर भी इंक्रीज होने लगे हैं। तो अगर आप अपनी तैयारी को और बेहतर करना चाहते हैं, sarkari naukari पाना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उस लिंक पर क्लिक करिए, RCN कूपन कोड का यूज़ करिए, दो सौ उनहत्तर रुपये में अट्ठारह महीने बेहतर ढंग से तैयारी करिए। अभी जाइए, sarkari naukari का सपना साकार करिए आखिरी सलाम ऑफर के माध्यम से। पहली खबर के बारे में बात करेंगे। आप लोग बार बार पूछते हैं सर पीसीएस का नोटिफिकेशन क्यों नहीं आ रहा है, कब आएगा और इतना विलंब क्यों हो रहा है। दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ पीसीएस 2023 में बहुत कम अधियाचन प्राप्त हुए हैं। अगर विज्ञापन अभी जारी कर दिया जाए तो मैं जानता हूँ कि डेढ़ सौ प्लस ही पद होंगे, इससे कम नहीं होंगे। लेकिन आपको कम से कम साढ़े तीन सौ प्लस चाहिए, इससे कम होना नहीं चाहिए। अगर विज्ञापन आए और साढ़े तीन सौ से कम पदों पर विज्ञापन जारी हो तो तैयारी करना बेकार है और उस, उसमें कंपटीशन तगड़ा हो जाएगा। तो आयोग सोच रहा है थोड़ा और अधियाचन प्राप्त हो जाता तब नोटिफिकेशन जारी किया जाता। वैसे नोटिफिकेशन पर कार्य चल रहा है, ऐसा नहीं है। तो अधियाचन के इंतजार में आयोग बैठा हुआ है। उम्मीद है कि इस महीने के लास्ट तक अधियाचन प्राप्त हो जाएगा। अगर समय से अधियाचन प्राप्त हो गया तो इस महीने के लास्ट तक नोटिफिकेशन आएगा। अगर नहीं प्राप्त हुआ तो पंद्रह फरवरी के पहले नोटिफिकेशन जारी करके आवेदन लेने की तैयारी है। पंद्रह फरवरी से पहले नोटिफिकेशन जारी करके आवेदन लेने की तैयारी है। अगर जनवरी के लास्ट तक अधियाचन प्राप्त नहीं होता तो, अगर जनवरी के लास्ट तक अधियाचन प्राप्त हो जाता है तो जनवरी के लास्ट में नोटिफिकेशन आ जाएगा और आवेदन प्रक्रिया स्टार्ट हो जाएगी। तो यह बड़ी अपडेट है। अब आयोग जो कार्य कर रहा है या नोटिफिकेशन में विलंब कर रहा है आपकी भलाई के लिए कर रहा है, क्योंकि नोटिफिकेशन में विलंब होने का कारण कि पद इंक्रीज होके आएंगे, साथ साथ प्रारंभिक परीक्षा परिणाम तक और भी पद ऐड होंगे तो पदों की संख्या में काफ़ी वृद्धि हो सकती है, जो कि आपके लिए शुभ संकेत है। बहुत ही अच्छी खबर है। अगली अपडेट के बारे में बात करते हैं UPSSSC के माध्यम से पीईटी 2022 के बाद आने वाली भर्ती के बारे में। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि पीईटी का परिणाम कब तक आएगा। देखिए दोस्तों, पीईटी के परिणाम के बाद ही आपको नई भर्ती का विज्ञापन देखने को मिलेगा। UPSSSC के माध्यम से पीईटी परिणाम पूर्णतः तैयार कर लिया गया है। यहाँ पर कोई ऐसी खबर नहीं दी जा रही है जो गलत हो। जो भी खबर देता हूँ उसकी आप पुष्टि कर सकते हैं, जो बताऊंगा वही सही होगा। इस चैनल के माध्यम से आपको बताया गया था कि UPSSSC के माध्यम से अगर जनवरी माह में किसी एक भर्ती परीक्षा का परिणाम जारी कर दिया गया, पुरानी भर्ती परीक्षा का परिणाम जारी किया गया, तो पेट परिणाम में थोड़ा विलंब हो। कितना दिन विलंब होगा? दो से छः दिन। दोस्तों थर्ड वीक इक्कीस तारीख को समाप्त होता, बाईस से प्रवेश करते हैं, यानी कि छब्बीस के बाद ही परिणाम आएगा। और जो जानकारी प्राप्त हुई है कि शासन की अनुमति अभी तक नहीं मिली, शासन की अनुमति के बाद आयोग बैठक करके परिणाम जारी कर देगा। प्रारंभिक अर्हता परीक्षा में काफ़ी कैंडिडेट हैं, तो जो जानकारी प्राप्त हुई है कि जनवरी के लास्ट वीक में परिणाम आने की प्रबल संभावना है।
जनवरी की लास्ट वीक में परिणाम आपका जारी किया जा सकता है। एक और अपडेट देना चाहता हूँ नई भर्ती को लेकर। अब देखिए, नई भर्ती का विज्ञापन आएगा, जैसा कि समाचार पत्र में आप रेगुलर पढ़ रहे होंगे और सत्य है, इन सब पदों पर भर्ती की जाएगी। लेकिन सबसे पहले कौन सी भर्ती आएगी, आपके जहन में एक सवाल है। देखिए, एग्रीकल्चर टेक्निकल असिस्टेंट या बीडीओ की भर्ती आने की प्रबल संभावना है। अगर बीडीओ की भर्ती आती है तो आप एक सवाल और पूछेंगे, पुरानी भर्ती कंप्लीट नहीं हुई, नई भर्ती की चर्चा होने लगी। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो उन्नीस सौ तिरपन पदों पर भर्ती का विज्ञापन 2018 में जारी हुआ था, उसमें ग्राम पंचायत अधिकारी, ग्राम विकास अधिकारी और पर्यवेक्षक के पद थे। आप सोचेंगे ग्राम विकास अधिकारी के पद थे, भर्ती कंप्लीट नहीं हुई और नई ग्राम विकास अधिकारी भर्ती की चर्चा हो रही है। तो जो ग्राम विकास अधिकारी के पद उन्नीस सौ तिरपन पदों पर जो भर्ती आई थी 2018 में, जिसमें ग्राम विकास अधिकारी के पद थे, वह समाज कल्याण विभाग के अंतर्गत आते हैं, जो कि पेंशन वेंशन लगवाते हैं, वृद्धा पेंशन इत्यादि कार्य करते हैं। ब्लॉक में ये भी होते हैं और ये ग्राम विकास विभाग के अंतर्गत आते हैं। समाज कल्याण विभाग अलग है, ग्राम विकास विभाग अलग है और ग्राम पंचायत अलग है। तो ग्राम विकास अधिकारी की जो वैकेंसी वो 2016 में एक बार आई थी इकतीस सौ तैंतीस पदों पर, उसके बाद से अभी तक नहीं आई। तो जो मुझे जानकारी है कि ग्राम विकास अधिकारी के 2000 के करीब पदों पर वैकेंसी आपको 2023 में पीटी 2022 के अंतर्गत देखने को मिलेगा। अब एग्रीकल्चर का आ गया पहले, तो इस वैकेंसी में तीन से चार महीने का डिले हो जाएगा, यानी कि जो भी वैकेंसी आनी होगी वह अप्रैल या मई माह से आनी शुरू हो जाएगी, अप्रैल या मई माह से आनी शुरू हो जाएगी। तो थोड़ा आपको वेट करना है। अब देखते हैं कौन सी वैकेंसी पहले आती है। वैसे बीडीओ और एग्रीकल्चर टेक्निकल असिस्टेंट में से किसी एक भर्ती का विज्ञापन आपको देखने को मिल सकता है। अब हम बात करेंगे यूपीपीएससी के माध्यम से AE Vacancy 2023 आएगी या नहीं। देखिए, AE Vacancy के संबंध में आप लोग बार-बार पूछते हैं। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि मैं झूठ नहीं बोलता हूं और ना मेरे पास कोई ऐसी खबर है कि मैं आपको संतुष्ट कर सकूं। मेरी जानकारी के अनुसार अभी तक आयोग को इस संबंध में चर्चा करते हुए मैंने नहीं सुना। अधियाचन तो बहुत भर्तियों की प्राप्त होते हैं, लेकिन यह चर्चा करते हुए नहीं सुना या ऐसी कोई मुझे जानकारी नहीं मिली कि विज्ञापन एई का आने वाला है। मेरी जानकारी के अनुसार पीसीएस की वैकेंसी आएगी, आरओ आरओ की वैकेंसी आएगी। अगर एलटी ग्रेड के संबंध में शासन ने निर्देश दे दिया उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को, तो एलटी ग्रेड की भर्ती आएगी, नहीं तो दो भर्ती, सबसे पहले एपीएस की भर्ती भी आपको देखने को मिलेगी, विभिन्न भर्तियां आपको देखने को मिलेंगी, लेकिन एक ही भर्ती अभी आने की संभावना नहीं है। अगर कोई अपडेट मुझे मिलता है तो इस चैनल के माध्यम से मैं आपको सूचित कर दूंगा। मैं आपको भ्रम में नहीं डालना चाहता, सच्चाई यही है। तो इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी मैं आपको देना चाहता हूँ, हमेशा देता रहता हूँ, जिससे आप सही सटीक जानकारी से रूबरू हों। इस वीडियो को शेयर कर देंगे तो आपकी अच्छी कृपा होगी, सही लोगों को सही जानकारी मिल सकेगी और बुरे को तो कमेंट करना बुरा ही है, तो उनको कोई रोक ही नहीं सकता है। तो पूरा वीडियो अगर आपने सुना होगा तो बुरी बात आपको समझ में आ गया होगा। पूरा वीडियो सुनने के लिए आपका इस चैनल की तरफ से दिल से धन्यवाद।